आज हम बनाएंगे रोटी से बनने वाली इतनी ज़बरदस्त महंगी रेसिपी जिसे आप मार्केट में जा कर के खाते हो वो भी इतनी महंगी पड़ती है। आज हम वही रेसिपी इस रोटी से बनाएंगे, आपको बेहद पसंद आएगी। ये मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी दे सकती हूँ या फिर मैं लिख कर भी दे सकती हूँ। क्यों? क्योंकि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो चलिए शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पर चार रोटी ली है, ताज़ी रोटी ली है। आप चाहें तो यहाँ पर रात की रोटी भी ले सकते हैं, हाँ, लेकिन ध्यान रहे रोटी आपको बिल्कुल ठंडी लेनी है, गर्म रोटी नहीं लेनी है। अब हम एक कढ़ाई चढ़ाएंगे गैस पर और गैस कढ़ाई में हम डालेंगे देसी घी। जी हाँ, आज मैं इसको देसी घी में बनाने वाली हूँ क्योंकि जो इसका टेस्ट है बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आएगा देसी घी में फ्राई करने से। आप चाहे तो इसे रिफाइंड तेल में भी फ्राई कर सकते हैं। एक एक रोटी को हम लेंगे और इस तरीके से घी में डाल करके अलटते पलटते इसको बढ़िया सा सुनहरा क्रिस्प होने तक बढ़िया से तलेंगे। जब आप इस रोटी को घी में डालेंगे ना तो बहुत ही बढ़िया हल्का सुनहरी कलर आएगा। आप हल्का कलर भी ले सकते हैं और चाहे तो डार्क कलर भी कर सकते हैं इस रोटी का। टोटल आपकी चॉइस के ऊपर है। इस तरीके से गोल्डन कलर आने तक आप अपनी रोटी को पकाएंगे और आप देखेंगे घी में जाते ही फूली फूली रोटी हमारी तैयार हो जाएगी। इसी तरीके से मैं चारों रोटियां जो हैं तल करके तैयार कर लूँगी। रोटी फूले ना फूले कोई ज़रूरी नहीं है, बस रोटी को आपको तलना है, ये ज़रूरी है। घी में हम लोगों ने तला है तो इसका टेक्सचर और स्वाद दोनों ही बढ़ जाता है। तो अब हम रो, इन रोटी को क्या करेंगे, ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी हो गई हैं तो ये बहुत ही आराम से जो है चूरा हो जाएंगे। तो इस तरीके से आपको अपनी रोटियों को, चारों रोटियों को तोड़ लेना है, चूरा चूरा कर लेना है, क्योंकि हम इसको जो है मिक्सी के जार में डाल करके पीसने वाले हैं। इसको हमने घी में इसी तरह इसीलिए फ्राई करा है ताकि इसका जो टेस्ट है वो अंदर तक बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आए। तो चलिए इन रोटियों को मैंने बढ़िया से चूरा कर लिया है और अब मैं इसको मिक्सी के जार में डाल करके बढ़िया से बारीक पीसने वाली हूँ। आप इस ये वाला स्टेप ज़रूर कीजिएगा, बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। घी में फ्राई करने वाला, आप रोटियों को डायरेक्ट नहीं पीस सकते मिक्सी के जार में, आप तल कर ही इन इस रेसिपी को तैयार कीजिएगा। ये नहीं है कि रोटी को उठाया और आपने मिक्सी के जार में पीसना शुरू कर दिया, नहीं, ऐसे नहीं। आपको पहले देसी घी में या तेल में फ्राई करना है और फिर जाके मिक्सी के जार में पीसना है। और पीस करके ये इतनी ज़्यादा बारीक हो जाएगी रोटी और इसका बढ़िया सा चूरा बन करके तैयार हो जाएगा जैसा कि हमको चाहिए। तो चूरा परफेक्ट तैयार है हमारा। और अब एक ट्रे हम तैयार कर लेते हैं। यहाँ पर मेरी इस तरह की ट्रे थी मेरे पास, तो मैंने यही पर मैं इसको ग्रीस कर रही हूँ एक बटर पेपर लगाकर। आपके पास घर में कोई प्लेट वगैरह हो, थाली वगैरह हो, जिसमें भी आप इस रेसिपी को सेट करना चाहते हैं, वो बढ़िया से बटर पेपर लगा के ग्रीस करके सेट करके साइड में रख दीजिएगा। पहले ये काम अपना करके साइड में रखना है। फिर हम क्या करेंगे ना, गैस पर चढ़ाएंगे एक पैन और पैन में डालेंगे हम चीनी। यहाँ पर मैंने एक कटोरी चीनी ली है। ध्यान रखना एक कटोरी चीनी हमको एक साथ नहीं डालनी है। पहले हम आधी कटोरी चीनी डालेंगे और आधी कटोरी को हम बाद में डालेंगे। क्यों डालेंगे मैं वीडियो में आगे बताती हूँ। पहले हम इस चीनी को जो है बिना हिला हिलाए डुलाए इसको एकदम बढ़िया से हाई फ्लेम पर पिघलने के लिए छोड़ देंगे, क्योंकि हमको इस यहाँ पर चीनी का जो है कैरमलाइज बनाना है। एकदम बढ़िया से ये मेल्ट हो जाए चीनी हाई फ्लेम पर, बस इतना ही इसको हमको पकाना है। आप देख रहे हैं धीरे धीरे कितना बढ़िया जो है चीनी मेल्ट हो रही है और कितना बढ़िया से ये पर ये कलर आया है। तो आप चाहे तो चीनी को पीस कर भी ले सकते हैं, लेकिन जो बात इसमें है, क्योंकि ऐसे करने से जो कलर है हमारी रेसिपी का वो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग गज़ब का आएगा। जैसे ही चीनी हमारी यहाँ पर बढ़िया से पिघल जाए, फिर आपको क्या करना है, एक गिलास भर करके डालना है दूध। यहाँ पर मेरा पहले से ही उबला हुआ दूध था, रूम टेम्परेचर पे दूध था, और यहाँ पर मैंने एक गिलास दूध डाल दिया है। और फिर हम क्या करेंगे, एकदम लो टू मीडियम गैस पर इसको बढ़िया से कंटिन्यूसली दूध को चलाते हुए चीनी को भी दूध में बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है कि चीनी एकदम सेट हो जाती है तो पिघलेगी नहीं, ऐसे कोई भी चांस नहीं होता है। चीनी बढ़िया से हमारी जैसे जैसे दूध के साथ घुलेगी मुलेगी घुलेगी मिलेगी तो बढ़िया से जो है मेल्ट होकर दूध के साथ मिक्स हो जाएगी। जैसे जैसे वो गर्म होती है और दूध के साथ मिक्स हो जाती है, और आपने दूध का कलर देखिए कितना ज़्यादा बढ़िया हो गया है। इसी रीज़न से हमने यहाँ पर जो है चीनी को पहले मेल्ट किया था, ताकि हमारा जो रेसिपी का कलर है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आए। ये देखिए, अगर आपसे हैंडल नहीं हो रही हो चीनी तो एकदम सिम गैस पर करके और स्पैचुला को बढ़िया से कंटिन्यूसली चलाते रहिए, बहुत ही आसानी से मेल्ट हो जाएगी। कलर एकदम चेंज हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, जैसे ही एक उबाल आ जाएगा ना, उसके बाद हम एक चौथाई चम्मच यहाँ पर लेंगे नींबू का रस।
ज़्यादा नहीं लेना है, नहीं तो हमारी रेसिपी खट्टी हो जाएगी। बस इतना भर लेना है कि दूध हमारा हल्का सा जो फट जाए, यानी कि हल्का सा एक दाना उठेगा। हमको उसको पूरा नहीं फाड़ना है, बस हल्का सा फटेगा, जैसे कि आपको पता भी चलेगा और ना भी पता चलेगा। तो हल्का हल्का इस तरीके से दाना उठना चाहिए, बस that's it. और हमको इसमें कुछ भी नहीं करना है। एक दो वाले हाई फ्लेम पर लगाते हुए गैस को हम फिर से एकदम सिम करेंगे। आप कलर देखिए पहले कैसा था और अब देखिए कितना बढ़िया कलर आया है, एकदम कॉफ़ी कॉफ़ी वाला। अब हमने जो रोटी का चूरा रखा था ना मिक्सी में पीस करके, अब वो उठाना है और इसमें डाल देना है। गैस मेरी यहाँ पर एकदम लो है, आप भी एकदम लो करके ही पकाइएगा, क्योंकि हमने इसमें रोटी का चूरा डाल रहे हैं तो जो रोटी है बढ़िया से फूलेगी और पकेगी और उसी के बाद जो टेक्सचर है बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आएगा। क्योंकि हम इसका यहाँ पर जो है रोटी का कलाकंद बना रहे हैं तो एकदम रोटी फूल फूल करके मेल्ट हो गया तो वो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है, क्योंकि दूध में हमने दाना उठाया है तो दानेदार जो कलाकंद बनता है ना वो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगता है। कोई नहीं पहचान पाएगा कि आपने इसको रोटी से बना करके तैयार किया है, ये मैं गारंटी देती हूँ। बस शर्त यही है कि आपको एक बार ट्राई ज़रूर करना होगा इसको। तो बस फिर क्या करना है, एकदम लो फ्लेम पे इसको कंटिन्यूसली चलाते रहिए। ये अपने आप सिमटने लगेगा, इकट्ठा होने लगेगा, पैन भी छोड़ने लगेगा। बस आपको पेशेंस रख के थोड़ा इसको कंटिन्यूसली चलाते हुए अपने आप आपको पता चलेगा कि कितना बढ़िया इसका टेक्सचर हो गया। ये देखिए, लग रहा है ना कितना बढ़िया। अब हम इसमें बची हुई जो चीनी है वो यहाँ पर ऐड कर रहे हैं। मैं यहाँ पर दो चम्मच चीनी बचा रही हूँ क्योंकि मुझे इतना मीठा पसंद नहीं है। तो यहाँ पर हमने ये बाद में चीनी क्यों ऐड करी है, ताकि इसमें जो शाइन आए वो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगती है। और देखा आपने चीनी डालते ही कितनी ज़्यादा शाइन करने लगा है हमारा डो, ये रोटी का डो। इसीलिए हम लोग यहाँ पर जो है बाद में चीनी ऐड करते हैं ताकि जो है एकदम शाइनी सा हमारा टेक्सचर भी आए और बढ़िया सी हमारी शाइनी शाइनी सी मिठाई बन करके तैयार हो। आप चाहें तो पूरी एक कटोरी भी चीनी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर दो चम्मच बचाई है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग बचाना चाहते हैं तो बचाइए, ना बचाना चाहते हैं तो ना बचाइए। अब देखिए कितना बढ़िया ये टेक्सचर हो गया है, बिल्कुल भी पैन पे नहीं चिपका है, एकदम परफेक्ट हमारा टेक्सचर हो गया है। गैस को मैंने यहाँ पर बंद कर दिया है और अब हम इसे गर्म गर्म ही ट्रे में ट्रांसफ़र करते हैं। ये देखिए, अब इसको बढ़िया से हम सेट कर देते हैं। मैं इसको कलाकंद वाली शेप दे रही हूँ तो मैं इसको इकट्ठा करके एक साइड में ही सेट कर रही हूँ।
ये देखिए इस तरीके से बढ़िया से सेट हो जाएगा। सिर्फ और सिर्फ आधा घंटा लगता है इसको सेट होने में। ये देखिए बिना मावे के, बिना मिल्क पाउडर के ये इतनी ज़्यादा टेस्टी मिठाई बन करके तैयार हुई है, वो भी सिर्फ और सिर्फ चार रोटी से। है ना बढ़िया बात। मैंने इस पर थोड़े से पिस्ता लगाए हैं ताकि लुकिंग वाइज अच्छी लगे। अगर ना आप ना लगाना चाहते हैं तो ना लगाइए। मैं इसको सेट करके बढ़िया से फ्रिज में रख दूंगी आधे घंटे के लिए। बस आधे घंटे में ही हमारी जो मिठाई है बढ़िया से अच्छे से सेट हो जाएगी। अगर आप गाइस मेरी इस वीडियो को यहाँ तक देख रहे हैं तो I hope आपको पसंद आ रही होगी, और पसंद आ रही हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। फ्रिज से मैंने अपनी मिठाई को निकाल लिया है, बहुत ही बढ़िया से सेट हो गई है। मैं निकाल देती हूँ इसका जो बटर पेपर है, और आप देख सकते हैं कितना बढ़िया इसका टेक्सचर आया है। कोई नहीं पहचान पाएगा कि हमने इसे रोटी से बनाया है। ये देखिए कलर कितना प्यारा आया है, और अगर मैं काट कर दिखाऊं तो ये देखिए इसका टेक्सचर मैं आपको दिखाती हूँ कितना बढ़िया, एकदम दानेदार लग रहा है ना, और सॉफ्ट कितनी बढ़िया है अंदर से। और जैसे ही आप मुंह में डालेंगे ना एकदम घुल जाएगी आपके मुंह में, इतनी बढ़िया इसका सॉफ्ट टेक्सचर निकल के आया है हमारी मिठाई का, वो भी सिर्फ रोटी से बनाने के लिए। ये देखिए। तो I hope आज की मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आप मेरी इस वीडियो को कौन से शहर से देख रहे हैं ज़रूर बताइएगा, ताकि मैं आपका तहे दिल से धन्यवाद कर सकूं। मिलूंगी अगली बार एक नई रेसिपी के साथ। जब तक अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए। Take care and bye bye guys, thank you for watching.